Good morning to all of you. आज है 14 मई और 14 may 2020 के इंपॉर्टेंट Current Affairs हम लोग इस वीडियो लेक्चर सीरीज में जानने वाले हैं। तो बिना वक्त गवाए चलिए शुरू करते हैं हम लोग। सबसे पहले हमें कोरोना वायरस के दुनिया भर में केसेस देखने कितने हैं। तिरतालीस नब्बे एक सौ इकतालीस लोग कोरोना से संक्रमित है, जबकि मरने वालों की संख्या जो है वो उनतीस तिरपन तेईस हो चुकी है और ठीक होने वालों की संख्या जो है वो सोलह लाख तैंतीस हजार से भी ऊपर लोग जो हैं वो ठीक हो चुके हैं। नंबर वन पे अभी जो है वो अमेरिका ही है, चौदह लाख चौदह हजार सात सौ सोलह केस हैं अभी तक कोरोना से संक्रमित और तिरासी हजार से भी ज़्यादा लोग जो हैं लगभग चौरासी हजार मर चुके हैं इससे। नंबर दो पे स्पेन है, नंबर तीन पे रशिया, नंबर चार पे यूके और, और नंबर पाँच पे जो है वो है इटली। और यही आंकड़ा हमारे प्यारे भारत का देखा जाए तो सत्तर हज़ार से भी ऊपर बल्कि अठहत्तर हज़ार केस हो चुके हैं। अभी साढ़े तीन हज़ार से भी ज़्यादा केस एक दिन के अंदर देखने को मिले हैं और ढाई हज़ार से भी ऊपर लोग जो हैं वो मर चुके हैं, पच्चीस सौ चालीस लोग मर चुके हैं। एक नंबर पे महाराष्ट्र है, दो नंबर पे गुजरात है, तीन नंबर पे तमिलनाडु है। पहला हमारा सवाल है कि भारत सरकार की प्रमुख सामाजिक सुरक्षा योजना जिसका नाम है अटल पेंशन योजना ने हाल ही में कितने साल पूरे कर लिए हैं? तो अटल पेंशन योजना ने हाल ही में पांच साल पूरे कर लिए हैं। डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। ये योजना 9 मई 2015 को शुरू की गई थी और यह जो योजना है वो बेसिकली श्रमिकों के लिए है और वो मजदूर जो जिनके लिए कोई फिक्स काम नहीं होता, दिहाड़ी मजदूर कह दीजिएगा आप लोग। 18 साल से ऊपर और 40 वर्ष के बीच के जो लोग हैं उन लोगों के लिए ये अब तक दो दशमलव दो तीन करोड़ जो लोग श्रमिक लोग हैं वो इस पेंशन के दायरे के अंदर आ चुके हैं। और यह योजना जो है भारत की जितने ज़्यादा जनसंख्या बढ़ रही है उस जनसंख्या बढ़ते समय में इस योजना का जो है वो काफ़ी ज़्यादा कारगर साबित होना ऐसा प्रतीत हो रहा है। और अगले सवाल की ओर जाते हैं हम लोग। तो गांधी शांति पुरस्कार 2020 के लिए नामांकन पत्र प्राप्त करने की अंतिम तिथि को तारीख को बढ़ा दिया गया है। तो देखिएगा पहले ये गांधी शांति पुरस्कार के लिए अप्रैल 2020 लास्ट डेट थी, लेकिन अभी जो है इस डेट को एक्सटेंड करके जो है 15 जून 2020 कर दिया गया है। बी ऑप्शन सही है। यह बेसिकली अवार्ड जो है वो अहिंसा और गांधीवादी तरीकों के माध्यम से लिए गए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक परिवर्तन के लिए दिया जाता है। हर साल ये पुरस्कार दिया जाता है। इसके लिए एक करोड़ रुपए दिए जाते हैं और साथ ही साथ एक प्रशस्ति पत्र और एक अंग वस्त्र वगैरह भी दिया जाता है। इस अवार्ड की शुरुआत पर्टिकुलर 1995 में की गई थी। ठीक है, अगले सवाल की ओर जाते हैं हम लोग। तो किस राज्य सरकार ने प्राणवायु कार्यक्रम की शुरुआत की, की है अभी हाल ही में? प्राणवायु कार्यक्रम की शुरुआत की है कर्नाटक ने। सी ऑप्शन ने सही है, सही रहेगा इस क्वेश्चन का हमारा। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में इसकी शुरुआत हुई है। बेसिकली सब अक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के कारण जितने भी ज़्यादा मौतें हो रही है, श्वसन से रिलेटेड जो बीमारी है उनसे मौतें हो रही है, उसके लिए ये प्राणवायु कार्यक्रम जो है वो शुरू किया है। और इसे बेसिकली जो है वो कोविड 19 के कारण जो है एक बीमारी होती है, इसको हाइपोक्सिया के नाम से भी जानते हैं, जिसमें सांस लेने में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसी वजह से वेंटिलेटर वगैरह या जो है वो मुहैया करवाए जा रहे हैं हर अस्पताल में और देश के सभी राज्यों के अंदर। काफ़ी सारी संस्थाएं जो हैं वो सस्ते में वेंटिलेटर भी बना रही है। कर्नाटक स्टेट की बात की जाए तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री का नाम बी एस येदियुरप्पा है। जनसंख्या 6.41 करोड़ है। राजधानी यहाँ की बेंगलुरु है और गवर्नर का नाम वज्जू भाई वाला है। निम्न में से किस हवाई अड्डे ने भारत और एशिया, मध्य एशिया के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब जीता है? तो सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब जीता है बेंगलुरु हवाई अड्डे ने। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, ठीक है। ये है बेंगलुरु हवाई अड्डा, इसने बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड जीता है। अभी बेस्ट एयरपोर्ट का अवार्ड जीता है बेंगलुरु के केम्पेगौड़ा अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डे ने। इसका नाम है, याद रखिएगा ये, क्योंकि ये वहाँ के या पूरी दुनिया के या एशिया के कहिएगा आप लोग ग्राहकों को काफ़ी ज़्यादा पसंद है ये, इसी वजह से जो है इसको चुना गया है, यहाँ की सर्विस या यहाँ की फैसिलिटीज़ इस वजह से। और 2020 में वर्ल्ड एयरपोर्ट अवार्ड्स में चार साल में ये लग, लगातार जो तीन बार जो है इस अवार्ड बेंगलुरु हवाई अड्डे ने ये अवार्ड जीत लिया है। बेंगलुरु हवाई अड्डे का जो परिचालन है वो बेंगलोर के इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड है वो करती है और इसके अंदर लगभग साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा हवाई अड्डों को शामिल किया गया था, जिसमें नंबर वन आया है बेंगलुरु हवाई अड्डा। वंदे भारत अभियान का दूसरा चरण 16 मई से किस तारीख तक चलेगा? तो वंदे भारत योजना का दूसरा चरण 16 मई से 22 मई तक चलने वाला है। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। आप सभी को पता है कि विदेशों में फंसे भारतीय हैं, उनको वापस लाने के लिए योजना शुरू की गई थी वंदे भारत योजना, जिसका नाम जो है वंदे भारत एक ट्रेन भी है हमारे भारत में, याद रखिएगा, उससे ही कोरिलेट कर रहा है। और 31 देशों में ये हमारे भारतीय फंसे हैं, इनके लिए एक सौ उनचास उड़ानों का संचालन जो है वो किया जा सकता है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये लिख के बताइए, इसका दूसरा चरण 16 मई से शुरू हुआ, लेकिन इसका पहला चरण कब शुरू हुआ था? केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन के अनुसार देश में कोविड 19 जांच क्षमता बढ़ाकर कितने लाख कर दी गई है पर डे? तो अभी देखिए कोविड 19 टेस्टिंग जो है वो एक लाख कर दी गई है, ये जरूरी भी है, ए ऑप्शन सही रहेगा इस क्वेश्चन का हमारा। और इसमें से तीन सौ सैंतालीस जो है वो सरकारी और एक सौ सैंतीस निजी प्रयोगशालाएं हैं, यानी कि प्राइवेट लैब्स है, और ये 347 जो है गवर्नमेंट लैब्स है। अब तक जो है वो सत्रह लाख बासठ हजार आठ सौ चालीस लोगों की जो है वो टेस्टिंग की जा चुकी है। हाल ही में किस देश ने रविंद्रनाथ टैगोर की एक सौ वर्षगांठ के उपलक्ष्य में तेल अवीव की सड़क का नाम बदलकर टैगोर स्ट्रीट कर दिया है। तो टैगोर स्ट्रीट अभी हाल ही में किया है इजराइल ने रविंद्रनाथ टैगोर को सम्मान देने के लिए। ए ऑप्शन सही है, ये इस गली का नाम ये लिख दिया गया है टैगोर स्ट्रीट। रविंद्रनाथ टैगोर जो हैं ये एशिया के प्रथम नोबेल पुरस्कार सम्मानित व्यक्ति है और एकमात्र कवि है जिनकी दो रचनाएं दो देशों का राष्ट्रगान बनी है। एक भारत का बनी है राष्ट्रगान जिसका नाम जनगणमन है और बांग्लादेश का राष्ट्रगान जो है अमार सोनार बांग्ला, ये भी इन्हीं की ही रचना है जिनको गुरुदेव के नाम से पुकारा जाता है। और बात इजराइल की हुई है तो इजराइल की कैपिटल जेरूसलम है। इजराइल की जनसंख्या अठासी दशमलव आठ लाख है। बेंजामिन नेतन्याहू यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं और इजरायली शेकेल यहाँ की करेंसी है। मनमीत सिंह वालिया का अट्ठावन साल की उम्र में निधन हो गया। वो कौन से खेल से संबंधित थे? मनमीत सिंह वालिया जो है ये टे, टेबल टेनिस खिलाड़ी थे। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। इनका भी हाल ही में निधन हो गया है। 1980 के दशक में सबसे शानदार खिलाड़ियों में से एक थे और 1989 में हैदराबाद में इन्होंने मैन सिंगल के अंदर जो है एस श्रीराम को हरा के राष्ट्रीय चैंपियन भी बने थे ये। और 1981 में लगातार चार साल तक, उस 1981 के बाद में लगातार चार साल तक ये नेशनल चैंपियनशिप के फाइनल तक तो गए थे, लेकिन कभी खिताब तो नहीं जीत पाए थे ये। और बेसिकली पिछले दो सालों से ही जो है ये एमियोट्रॉफिक लेटरल एक बीमारी है, इससे ये बेसिकली ग्रसित ग्रसित थे और मांसपेशियां कमजोर हो जाती है इस पर्टिकुलर बीमारी के अंदर और बॉडी की जो मूवमेंट है उस पर भी काफी असर पड़ता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आर्थिक हालात को सुधारने के लिए कितने लाख करोड़ की घोषणा की है? तो कल ही प्रधानमंत्री मोदी आठ बजे जो है पूरी दुनिया को संबोधित किया था, जिसमें 20 लाख करोड़ जो है ये देने की घोषणा की है। डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। इन्होंने कहा है कि आत्मनिर्भर बनने के लिए भी कहा है और ऐसा है कि 20 लाख करोड़ जो है ये पर्टिकुलर हमारे ओवरऑल जीडीपी का 10 परसेंट है। Who has been appointed as the new chairman of CBSE? Important question है ये, जो सीबीएसई के न्यू चेयरपर्सन बने हैं उनका नाम है मनोज आहूजा। ये ऑप्शन सही है जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे। इन्होंने अनिता कारवाल की जगह ली है। अनिता कारवाल बन चुकी है सेक्रेटरी, जो कि ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग और सीबीएसई का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। सीबीएसई की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। Who will be representing India at Shanghai Cooperation Organization? Shanghai सहयोग संगठन के मंत्रियों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व कौन करने वाला है? तो भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे भारत के विदेश मंत्री, जिनका नाम जो है वो है एस जयशंकर। सी ऑप्शन जो है, डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, एस जयशंकर, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे। ये हमारे भारत के विदेश मंत्री हैं। और शंघाई सहयोग संगठन है, शंघाई सहयोग संगठन का हेडक्वार्टर जो है वो है बीजिंग चाइना में, और इसके मेंबर जो है उज्बेकिस्तान और चाइना है, और बाकी और भी कंट्रियों ने इसको मिलकर जो है साथ स्थापना की थी। 26 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे के अंदर जो है इसकी स्थापना हुई है।
Which among the following companies have permitted work from home to its employee for indefinite period? ऐसी कौन सी कंपनी है जिसने घर से काम करने के लिए कह दिया है, अनिश्चित काल तक कह दिया है, कोई टाइम लिमिट नहीं रखा है? ट्विटर ने ऐसा कहा है। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। ट्विटर के सीईओ का नाम जैक डोरसे है। 21 मार्च 2006 को इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर अमेरिका कैलिफोर्निया के अंदर है। चलिए आज के Current Affairs इतने ही थे। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, दिन में 11 बजे एनसीईआरटी डोज देखना बिल्कुल मत भूलना। शुक्रिया।